सभी महानुभावों को योग दिवस पर हार्दिक अभिनंदन और योग दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। हमारी बुज़ुर्गों की देन है, प्राचीन काल से ऋषि मुनियों की देन है कि योग को उन्होंने हमारे जीवन में समाहित किया। उनका योग, यम नियम, प्राणायाम, इन चीज़ों के द्वारा हम अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं और योग करेंगे तो निरोग रहेंगे। इसमें पैसा भी नहीं लगता है। हमें अपने शरीर का ध्यान रखना है तो हम खुद घर पे बैठ कर के योग कर सकते हैं। योग का जीवन में बहुत महत्व है। विभिन्न प्रकार के योग हैं जो शरीर के अंग प्रत्यंग को स्वस्थ रखने में सहायता करते हैं। पुराने ऋषि मुनियों को हम देखते हैं, उनके चित्र देखते हैं, उनका शरीर है वो कृशकाय लगता है, लेकिन जो दूसरा पहलू है उसका कि वो पूर्णतः स्वस्थ होते हैं। और आज के युग में या प्राचीन काल से ही ले लो, जैसे कि शारीरिक शिक्षा में एक एक कोटेशन है कि a sound mind in sound body, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है। तो अगर आपका शरीर स्वस्थ है तो आपका मस्तिष्क स्वस्थ है। मस्तिष्क अगर आपका ठीक है तो विभिन्न धाराओं में जिस भी ए, कोई भी जो ज्ञान की धारा है, जिस तरफ आप बढ़ रहे हैं, कोई विषय पर आप बढ़ रहे हैं, उसमें आप अपना सर्वश्रेष्ठ दे पाते हैं। तो योग का, कसरत का, प्राणायाम का हमारे जीवन में बहुत बड़ा महत्व है। और वर्तमान में जब कोरोना काल चल रहा है, लोग कोविड से ग्रसित हैं, एक भय सा बना हुआ है, उससे भी अगर हम निजात पाना चाहते हैं तो योग की सहायता हमें लेनी चाहिए। नियमित रूप से अगर हम योग करते हैं तो निश्चित रूप से स्वस्थ रहेंगे। ये हमारी थाती है, हमारा सौभाग्य है कि हम भारत देश में पैदा हुए और योग की जो थाती है वो हमें मिली। तो मैं एक बार सभी का इस कोविड से आप सभी लोग बचे रहें योग की सहायता से, ऐसी शुभकामनाओं के साथ योग दिवस की आपको एक बार पुनः शुभकामनाएं।
Yog Divas पर आप सभी को मेरी तरफ से, साला परिवार की तरफ से शुभकामनाएं। शरीर का स्वस्थ रहना बहुत अति आवश्यक है, इसलिए किसी ने कहा है पहला सुख निरोगी काया।
शरीर स्वस्थ रहेगा तो अपन सभी कार्य अच्छी तरह से कर सकते हैं। पुराने ज़माने में सात सुख हुआ करते थे। पहला सुख निरोगी काया, दूसरा सुख घर में माया, तीसरा सुख पतिव्रता नारी, चौथा सुख पुत्र आज्ञाकारी, पांचवा सुख पंचा में वासा, छठा सुख ज्ञान में राज में पासा और सातवां सुख ज्ञान प्रकाशा। पर आज के युग में ये चीज़ें सिमट कर दो सुख में बदल गई है। पहला सुख घर में माया और दूसरा अच्छे डॉक्टर को दिखाया। क्यों नहीं अपन पहले ही अपने शरीर को इतना अच्छा स्वस्थ रखें ताकि अपन बीमारी नहीं हो। अंग्रेजी में कहावत है, health is a state of complete physical and mentally social wellbeing, not merely an absence of disease. स्वास्थ्य सबसे श्रेष्ठ है। अंत में मैं आपको योग दिवस पर मेरी तरफ से शुभकामनाएं अर्पित करता हुआ धन्यवाद।